Bombay press में आपका स्वागत है। आज हम आए हैं NARIYALWADI KABRISTAN में। हमारे साथ में मौजूद है सलीम भाई ट्रस्टी, जो यहाँ के ट्रस्टी है। आज रोक टोक सवाल जवाब होंगे यहाँ पर। सबसे पहले तो हम इनसे जानना चाहेंगे, अभी तकरीबन दो से तीन दिन पहले जो है यहाँ पर एक विज़िट की गई थी, जिसमें सोहेल खंडवानी, वसीम खान, उम्मीद फाउंडेशन के प्रेसिडेंट है, मोहसिन खान पठान, सीनियर भाईकला सीनियर पीआई, सब यहाँ पर आए हुए थे, एक विज़िट लिए थे कि कब्रिस्तान का हाल और चाल देखने के लिए यहाँ पर आई थी विज़िट। तो उस बारे में हम सलीम भाई से कुछ जानकारी लेंगे, कुछ बात करेंगे उनकी ज़ुबानी। सर, Bombay press में सलीम भाई बहुत बहुत स्वागत है आपका। दो से तीन दिन पहले यहाँ पर एक विज़िट की गई थी और यहाँ पर आप मौजूद नहीं थे, तो आखिर में आप उस विज़िट में क्यों मौजूद नहीं थे?
असल के अंदर क्या है कि उसमें दो वजह हो गई थी। एक तो हमारे बहनोई साहब थे, उसी दिन अस्पताल में एडमिट हुए, जिसके लिए हमको दौड़ के जाना पड़ा। और दूसरा ये था कि हमारा एक भतीजा था जिसकी दिन तारीख जो हमारी पक्की हो गई थी, उसमें बगैर हमारे जाए चलता नहीं, क्योंकि ख़ानदान का बड़ा मैं हूँ, बगैर मेरे प्रोग्राम होता नहीं। इसके लिए क्योंकि चार पाँच बजे के टाइम हाजी अली के जो फूल की दुकान वाले थे वो मेरे पास आए थे कि ऐसा ऐसा है। बोला आपने बतलाया था कि असर में आएगा, अब असर में तो नहीं आ रहे हैं, तो मैं असर तक तो इंतज़ार किया। अब मैं जा रहा हूँ और मगरिब में मैं नहीं रहूँगा, मेरा मैनेजर है, उससे जो भी सवाल करोगे इंशाअल्लाह आपको पूरा पूरा जवाब सही है वो मिलेगा। उसमें एक ट्रस्टी भी थे, लेकिन उनको उतना जानकारी नहीं है। ये है उस दिन की बातें, ये मेरी तकलीफ़ थी। अगर मुझको पहले से दो चार दस दिन पहले इतला दी जाती कि हम लोग आ रहे हैं, तो हम उसके लिए कुछ बंदोबस्त करते, अपना प्रोग्राम कैंसिल करते या कुछ और सूरत उसकी निकालते। हमारी एक मजबूरी थी। इमीडिएट जो है कोई भी प्रोग्राम कभी भी किसी को हमसे अगर मिलना है तो दो चार दस दिन पहले हमको लेटर दे दें, हमसे बतला दें कि भाई हम फला दिन आ रहे हैं, तो इंशाअल्लाह उसको हम माकूल उसको मुतमईन करके भेजेंगे।
एक और एक सवाल है हमारा सलीम भाई, काफ़ी दिनों से देखा गया है, काफ़ी टाइम से देखा गया है कि बहुत सुर्खियों में चल रही है NARIYALWADI KABRISTAN, और वो जिस टाइम पे विज़िट की गई थी उस टाइम पे बताया जा रहा है कि गांजे की पुड़ियाँ भी वहाँ पर मिली। तो आखिर में ये सब जो नशेड़ी जो लोग हैं यहाँ पर अंदर आते हैं, जो नशे करते हैं, तो उन्हें क्यों नहीं रोका नहीं जाता है, अभी तक क्यों नहीं रोका गया है?
अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत कुछ हुआ, बहुत कुछ रोका गया। आपके Bombay press में इससे पहले हमारा एक इंटरव्यू आया था और उसमें हमने जो है भरपूर उसके जो है जवाब दिया था और उसका जो मुतमईन करने की लोगों को कोशिश की थी। हमने जो है होम डिपार्टमेंट से भी, पुलिस डिपार्टमेंट से भी मदद मांगी थी और उन लोगों ने भी मदद किया। दरवाजे के अंदर कुछ चेंजिंग थी, उसको चेंजिंग किया। उन्होंने कहा कि बोर्ड लगा दो, तो हमने हर किस्म से बोर्ड लगा दिया। हमारे साथ पुलिस के ताउन के साथ में हमने बैठ के जो है तमाम मज़ार वालों को बुलाया, उनके सामने बैठ के एक नहीं दो दो मीटिंग की हमने और उनको सब बातें समझाई कि भाई कब्रिस्तान है ये और ये जो है अल्लाह ताला जो है लोग इधर इंतकाल करके आते हैं, उनके अमाल उनके साथ आते हैं, कौन सज़ा भुगत रहा है, कौन नफ़ा उठा रहा है, ये तो अल्लाह ही बेहतर जानने वाला है। तो यहाँ पर वो काम नशा तो बड़ी दूर की बात है, अंदर तो हकीकत के अंदर देखने के लिए जाओ तो कुरान और हदीस की रोशनी में अंदर खाना पीना, दुनिया की फजूल बातें करना, ये सब मना है। चरस गांजा तो बहुत दूर की चीज़ है। और फिर ये चरस गांजा लोग जो है आके बैठ के पीते हैं कब्रिस्तानों के अंदर, ये किसी भी तरीके से सही नहीं है। हम तो इतना कर सकते हैं, जितना हमसे हमारे से हो सकता है उतना हम करेंगे उसको रोकने की। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझता हूँ कि बहुत कुछ जो है तग़य्युर आया है। इस Bombay press की रिपोर्टिंग की बुनियाद पर पुलिस डिपार्टमेंट और सब हरकत में आया और अच्छा काम हुआ। आज आप आप अंदर जाके देखोगे तो शब बारात से मुतल्लिक भी हमारी जो है मेहनत चालू है, क्योंकि अभी सात दिन रह गए शब बारात की और हमको मैनेज करना पड़ता है हर चीज़ के लिए। ऐसे हालात में आपको नहीं आना चाहिए था। अगर आपको कोई रिपोर्टिंग करना है, मुतमईन हमसे सवाल जवाब करना है, तो इंशाअल्लाह हम भरपूर सवाल के आपके जवाब देंगे। आप शब बारात के पास जब जिसका दिल चाहे हमारे पास आके सवाल, जो सवाल करना है कर सकता है, ये मेरा कहना है।
छोड़ दो। सबसे पहले वॉइस ऑफ कॉमन न्यूज़ में सलीम भाई हमारे साथ में NARIYALWADI KABRISTAN के ट्रस्टी, उनसे मेरा सबसे पहला ये सवाल है कि जो दो दिन पहले जो विज़िट हुआ था सोहेल खंडवानी जी जो माहिम और हाजी अली दरगाह के ट्रस्टी है, उनके साथ में तीस थर्टी टू थर्टी फाइव और ट्रस्टीज थे, तो इसके बारे में आपको मतलब मालूमात नहीं थी?
नहीं, इसके बारे में मालूमात नहीं थी। सिर्फ इतना मैं सुना था कि सोहेल भाई आने वाले हैं, सोहेल खंडवानी साहब, और उनको जो है वो इधर के बारे में देखना और समझना चाहते हैं। तो बोला ठीक है आने दो। तो बोले असर के बाद आएंगे, लेकिन वो असर के बाद नहीं आए। और इत्तेफाक ऐसा था कि उसी दिन मेरा एक प्रोग्राम था, उसी दिन हमारे एक बहनोई जो अस्पताल एडमिट भी हुए थे, तो एक टेंशन था हमको।
इसलिए मैं नहीं रह सका, लेकिन मेरे मैनेजर और मेरा स्टाफ तो था, उनके हर सवाल का जवाब दे रहा था। अफसोस ये है कि हमारे मैनेजर के जितने भी जवाबात थे उसको किसी मीडिया ने साया नहीं किया। थे तो बहुत सारे लोग, बहुत सारी बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, लेकिन उनको हमारे मैनेजर के भी सव, सवाल जो किए थे उसका जवाब तो देना चाहिए था कि नहीं देना चाहिए था।
ठीक है, ये बात ये बारे में आपको एक बात बोलूँगा और सभी लोगों को बोलूँगा, जैसे कि जो दो तीन दिन पहले जो विज़िट हुआ था सोहेल खंडवानी जी और जो भी सोशल वर्कर थे, जैसे कि मोहसिन पठान युवा फाउंडेशन के वसीम खान जी, तो ये विज़िट में मतलब मैंने इससे पहले जो फर्स्ट टाइम ऐसा देखा कि लाइक बहुत रेयर, मतलब सिर्फ एक आध गांजे की पुड़ी और ऐसा कुछ आईवी एक दो तीन चीज़ ऐसी पड़ी हुई थी, बाकी नहीं तो इससे पहले तो आपको मालूम है कि NARIYALWADI KABRISTAN इतना ज़्यादा सुर्खियों में था, तो मतलब जो ऑलमोस्ट मतलब जो पहले से जो हालत इस टाइम बहुत ही अच्छे हैं। और आगे आगे आप क्या क्या कर, कर, करना चाहेंगे मतलब इस बारे में?
आगे जो है हमारा अगर थोड़ा सा फाइनेंस मजबूत हुआ तो हम प्रोफेशनल लोग को इधर ड्यूटी के ऊपर लगाएंगे और जो प्रोफेशनल टाइप पे लगाएंगे तो उसके ऊपर हमारा महीने का कम से कम साठ सत्तर हज़ार रुपया खर्चा भी जाएगा। प्रोफेशनल जो वॉचमैन जो सिक्योरिटी होती है उसको लगाएंगे तो उसकी वजह से हमारे जो मामलात बहुत सही होंगे, क्योंकि हम अगर पाँच दस हज़ार रुपया सात हज़ार रुपया ले लोगों को रखते हैं तो बेचारे कमज़ोर है, वो ना उनके सवालों का जवाब दे सकते हैं ना बात। अब प्रोफेशनल रहेंगे तो पुलिस को बुला सकते हैं, हर किस्म की मदद ले सकते हैं। तो हम अपना फाइनेंस देखेंगे, उसके बाद हम ये काम करेंगे, ज़रूर करेंगे। हम प्रोफेशनल लोग को रखेंगे और इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह आप देखोगे कि दो चार छः महीने के अंदर यहाँ से तमाम चीज़ें जो है निस्त नाबूद हो जाएगी, जितने भी खुराफात हैं हम सबको ख़त्म करेंगे। हमारा काम भी यही है कि हम सब चीज़ को, बुराइयों को ख़त्म करें और हम उम्मीद भी करते हैं कि सोहेल साहब जैसे लोग, ऐसे अच्छे लोग जो आएंगे तो उनसे हमारे को ताउन ही मिलेगी, मदद ही मिलेगी, हमको कोई नुकसान नहीं, उससे फ़ायदा ही है हमारा।
एक और एक सवाल है हमारा सलीम भाई, बड़े सोनापुर को लेकर, बड़े कब्रिस्तान को लेकर। जैसा कि बड़ा कब्रिस्तान में देखा गया है, हमेशा साफ़ सफाई वहाँ पर नज़र आई है और वहाँ पे पाइपलाइन दी गई है कब्रों में पानी डालने के लिए, और वहाँ पर एक टाइमिंग रखा गया है कि उस टाइमिंग के बाद में जो है वहाँ पर कोई भी अगर आ जाए तो उसे एंट्री नहीं दी जाती है। तो यहाँ पर वो काम क्यों नहीं शुरू किया जाता है? यहाँ पर 10 बजे तक एंट्री बंद क्यों नहीं किया जाती बाहर वालों के लिए?
नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दिन से हमने जो है वही तो बतला रहा हूँ कि पुलिस के साथ और तमाम मज़ार वालों के साथ हमारी मीटिंग हो गई और उसमें हमने उनसे कह दिया है कि 10 बजे के बाद कोई भी आदमी अंदर रात में जाएगा नहीं, जब तक कि कोई बॉडी मैयत जनाजा अंदर नहीं जाता, किसी को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं होगी।
एक चीज़ ये है कि बिगड़ी हुई चीज़ को सुधरने में कुछ वक्त तो लगता है। आप बोलोगे कि मैं रात को सोया और सुबह जो है मेरा हर काम हो गया, तो ऐसा नहीं है। एक बिगड़ा हुआ, सालों से बिगड़ी हुई चीज़ को अगर उसकी इसलाह करना, उसको ले, लेवल में लाना, तो कुछ तो वक्त लगेगा, ऐसी बात नहीं है। और बहुत सुधार आया, आप अंदर जाके, आप अभी जाके विजिट करें, कितनी सफाई हुई है, आप जाके देखेंगे तो इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ कि आप खुद खुश हो जाएंगे देख के। अभी हमारा लाइट का मैनेजमेंट चल रहा है कि लाइट भी हमारी जो है अवेलेबल हो, कोई लाइट ऐसी ना हो कि जो बंद हो, हर लाइट चालू हो कि आने वालों को, ज़ायरीन को कोई तकलीफ़ ना हो। हमारी भी लोगों से यही गुजारिश है कि रात के दस बजे के बाद कब्रिस्तान में आने की कोशिश ना करें। फजर की नमाज़ के बाद से लेके रात के दस बजे तक का इतना बड़ा वक्त आपको दिया जा रहा है, आप इसके अंदर आएँ, जो भी आपको इबादत करना है, फातिहा पढ़ना है, दुआ करना है, मज़ार पे जाना है, आप जाएं, बेशक ज़रूर जाएं, लेकिन कब्रिस्तान में जाएं तो अपनी आखिरत को भी याद कर लें। कब्र जो है आखिरत का एक ठिकाना है और सबसे पहला सवाल जवाब जो है कब्र में ही होगा। जो कब्र से निकल गया सवाल जवाब में, उसकी आखिरत भी आसान हो जाएगी। तो वहाँ जाके कब्रिस्तान में कुरान की आयतें पढ़ो, दरूद पढ़ो, सलाम पढ़ो, अच्छे कलमात इस्तेमाल करो, ना कि दुनिया की बात करो, क्योंकि दुनिया की जगह नहीं है।
अभी आखिरी सवाल है हमारा शब बारात को लेकर। शब बारात जो है काफ़ी जल्द आने वाला है, बहुत बड़ी रात है। काफ़ी लोग जो है हज़ारों की तादाद से लोग यहाँ पर मौजूद होते हैं, अपने अपने कब्रों में जाके दुआ फातिहा करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर NARIYALWADI के अंदर लोगों के लिए क्या बंदोबस्त दिया जाएगा?
अल्हम्दुलिल्लाह हर साल की तरह इस साल भी बंदोबस्त होगा। पुलिस से हमारी मीटिंग हो चुकी है और भी हमारी एक दो मीटिंग होगी। और गाड़ी जो है तुम्हारे भाईखल्ला से जितनी भी मोटरसाइकिल वगैरह जो इस तरफ आने वाली है, मझगांव से आने वाली है, गुड़ुप देव की तरफ से आने वाली, वो सब बंद हो जाएगी। आप पब्लिक को ये समझ लेना चाहिए। अगर उनको आना है तो कॉटन ग्रीन की तरफ से आए, पीछे के रास्ते से आए और वहाँ पे गाड़ियों को पार्क करे। पीछे का जो एक छोटा दरवाज़ा है वहाँ से हम सिर्फ एक्सटी करेंगे, बाहर निकलने के लिए जगह देंगे, देंगे। उधर से आने की बिल्कुल ममानियत होगी, उधर से कोई भी नहीं आ सकेगा और पुलिस का माकूल इंतज़ाम होगा। उसके साथ साथ हमारे सोशल वर्कर भी सौ डेढ़ सौ जो है करीब करीब होंगे और अखलाक के दायरे में सब कुछ काम होगा। मोहब्बत से लोगों को समझाएंगे और दरूद सलाम कुरान की आयतें पढ़ते हुए कब्रिस्तान में चले जाएं और ज़्यादा वक्त ना निकालें, क्योंकि ये इतना बड़ा क्राउड होता है। शाम के छः बजे से लेके तो सुबह छः बजे तक का जो है यहाँ सब जो क्राउड ही क्राउड, पब्लिक ही पब्लिक रहती है, लाखों पब्लिक आती है। हम उसकी गिनती तो सही नहीं बतला सकते कितने लोग रहते हैं, लेकिन लाखों का अंदाज़ा लगाया जाता है कि लाखों आदमी आते हैं।
पुलिस का कितना कड़क बंदोबस्त रहता है यहाँ पर? और दूसरा एक और एक बात है, जो बच्चे चोरी का मामला जो सामने आते हैं उसी रात में, तो उसके लिए क्या बंदोबस्त दिया गया होगा?
अल्हम्दुलिल्लाह जो है पुलिस का हमारे इधर जो है काफ़ी बंदोबस्त रहता है, काफ़ी पुलिस रहती है, बाहर सेक्शन से भी पुलिस आती है, डीसीपी का खुद राउंड रहता है, एसीपी रहते हैं, एडिशनल कमिश्नर जो है यहाँ के एक राउंड लगा के जाते हैं, देखते हैं कि मैनेजमेंट बरोबर है या नहीं है। तो अल्लाह के फजल करम से मैनेजमेंट बरोबर है। यहाँ पहले जो काफ़ी साल पहले अंदर तक बाहर तक बैठ जाते थे भीख मांगने वाले, उन सबको बैन कर दिया गया। किसी को भी अंदर किसी किस्म की भी भीख मांगने की या कोई करने की, चंदा करने की इजाज़त नहीं है। सिर्फ एक ट्रस्ट बोर्ड का एक ऑफिस रहता है, इससे अलाउंस भी होता है और माली ताउन की लोगों को अपील भी की जाती है।
ठीक है सलीम भाई, मेरा एक सवाल ये है कि जैसे कि यहाँ पे बाहर जो एक मेन गेट यहाँ पे है, बैक गेट ऐसा लोगों लोग बोलते हैं कि दो तीन गेट है, तो पीछे का जो गेट है दो गेट या और लेफ़्ट साइड या कहीं भी और भी जितने भी गेट होंगे, तो वो सब गेट के बारे में मतलब मेरा ये पूछना है कि वो सब गेट बंद क्यों नहीं रहते?
अल्हम्दुलिल्लाह वो गेट हमेशा बंद रहते हैं, बग़ैर ज़रूरत के वो गेट नहीं खुलता। पहले तो गेट हमेशा हम जुमा के दिन खोलते थे कि वो पीछे के दरवाजे से जो रई रोड के लोग रहने वाले हैं वो आ जाते थे जुमा की नमाज़ पढ़ने के लिए, लेकिन अब उसको हम जुमा में भी बंद कर दिए। उसकी सिर्फ वजह यही थी कि भाई ये सुनने में आता था वहाँ से कोई सीमेंट ला रहा है, रेती ला रहा है, चरस आ रहा है, गरदुल्ले आ रहे हैं, तो उसकी वजह से हमने वो गेट बंद कर दिया। और दो ही गेट हमारे पास, तीन चार पाँच गेट नहीं है, दो ही है, एक बड़ा गेट ये है और पीछे एक नंबर लाइन में एक छोटा सा गेट है। और इसीलिए हमने जो है अगले साल से उसके लिए अंदर आने की इजाज़त वहाँ से नहीं देते हैं, वहाँ से सिर्फ आप बाहर निकल सकते हो। और जिसको गाड़ी वगैरह पार्क करना है, कुछ करना है तो रई रोड स्टेशन है या इस तरफ डाकिया रोड स्टेशन की तरफ, यहाँ जाके आप गाड़ी पार्क कर सकते हैं। आने के लिए अंदर एंट्री के लिए सिर्फ एक ही दरवाज़ा और वो बड़ा दरवाज़ा है।
सलीम भाई, इस बारे में जैसे मैं आपको एक बात बोलना बोलना चाहूँगा, ये जो मेन गेट है सिर्फ मतलब आने के लिए और जाने के लिए अगर यही सिर्फ एक ही गेट रहेगा तो मतलब ये जो मतलब जो मसला चल रहा है नशेड़ियों का, इसमें काफ़ी मतलब आपको मतलब ऑलमोस्ट अभी तो मतलब जैसे एटी परसेंट ख़त्म हो चुका है, तो हंड्रेड परसेंट आपको मतलब इसमें कामयाबी मिलेगी अगर आप अगर ऐसा कर सकते हो तो, सिर्फ और सिर्फ एक गेट।
नहीं, वो तो एक ही गेट रहता है खाली। जो है शब बारात के दिन जो है हमारा दोनों गेट खुलता है, बाकी एक ही गेट रहता है। हमने बताया ना कि जो छोटा गेट है वो जुमा के दिन खुलता था पहले, अब तो वो भी बंद कर दिए हमने, सिर्फ एक ही गेट है। लेकिन अब किसी के माथे पे थोड़ी लिखा है कि चरसी आ रहा है, गजेड़ी आ रहा है, चरस ला रहा है, गांजा ला रहा है, क्या ला रहा है, हम तो उसकी पहचान नहीं रखते ना, या हमारा सिक्योरिटी नहीं रखता है पहचान।
एक, एक
इसके लिए हमने जो है प्रोफेशनल सिक्योरिटी रखने का जो हमने जो है सोचा है, हमारी जो स्कीम है, तो हमारी अगर माली पोजीशन सही होगी तो हम प्रोफेशनल रखेंगे और आपको बतला देंगे कि इस कब्रिस्तान को कहाँ से क्या हम बना दिए।
सलीम भाई, मैं, मेरा एक आखिरी सवाल रहेगा ये। जैसे कि वहाँ पे दो तीन दिन पहले जो विज़िट किया था सोहेल खंडवानी जी ने और काफ़ी सोशल वर्कर थे, यहाँ के सीनियर पी I थे, अशोक कोट जी, काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं वो। मतलब जैसे कि कुछ भी उनको कंप्लेंट्स रहता है, उनको कॉल किए तो इमीडिएट वो एक्शन लेते हैं। मैंने खुद भी मतलब ये चीज़ नोटिस किया है। तो मेरा मतलब वहाँ पे कुछ लोगों ने एक सवाल यहाँ तक कि मैंने खुद ने भी सवाल किया था कि यहाँ पे सीसीटीवी हर जगह रहना चाहिए। तो इस बारे में आप क्या बोलेंगे?
सीसीटीवी जो है हमारे हैं, ऐसी बात नहीं है कि आप गेट से घुसोगे, मस्जिद तक आओगे, जनाजे की नमाज़ जहाँ पढ़ाते हैं, गुसल खाना जहाँ ये सब आप टीवी के जद में, सीसीटीवी कैमरे की जद में। इतने बड़े कब्रिस्तान में जगह जगह झाड़ है, छपरे हैं, ये है, वो है, हम हज़ारों कैमरे तो नहीं लगा सकते हैं ना ना उसकी देखभाल कर पाएँगे। ये हमारी मजबूरी है। हम इतने कैमरे तो नहीं लगा सकते कि हम सौ, दो, चार, पाँच सौ कैमरे पूरे कब्रिस्तान में लगाए। पाँच एकड़ के अंदर कब्रिस्तान है, छोटा कब्रिस्तान नहीं है, बड़ा है। और उसमें जो कब्रिस्तान में जो है, इसको जो हम कामयाब करने के लिए आज हम पंद्रह बीस साल से इसमें हर साल जो है सैकड़ों गाड़ी बालू डालते हैं, कम से कम सात आठ हज़ार गाड़ी बालू डाल के कब्रिस्तान को ऊँचा किए। बालू तो फ्री आते थे, लेकिन उसका लेबर, क्योंकि यहाँ से ले जाके एक नंबर कोने में, दस नंबर कोने में, ग्यारह नंबर कोने तक उठा के लेके जाना, उधर फेंकना, तो उस पर जो अखराजात आते थे। और दो साल पहले हमारे एक दोस्त थे, मिलने जुलने वाले थे, उन्होंने अपना नाम नहीं दिया और ना कभी जो है मुलाकात करने की कोशिश की। वो गुजरात से जो है कंटेनर के कंटेनर बालू मंगाते थे और काफ़ी कंटेनर बालू उन्होंने डाला। वो लेबर का भी पैसा देते थे, बालू का भी पैसा देते थे। अल्लाह उनको जज़ाए खैर दे। ऐसे लोगों से हम कहते हैं कि वो आगे आएँ और इस कब्रिस्तान में हिस्सा लें। और मैं किसी की शिकायत नहीं करता, लेकिन कभी तुम हमसे सवाल करते हो तो उसके जवाब को भी जो है तुम पूरा के पूरा मीडिया के अंदर दो ना, है। अभी उस दिन आए, मैं किसी की वो नहीं करता हूँ। हम खुश होते हैं उन लोगों से जो हमारी ऐप को दिखाते हैं, तो हमको मालूम पड़े तो हमारी कहाँ कमज़ोरी है, कहाँ गलती है, तो उसकी हम इसलाह करेंगे, सुधार करेंगे ना। आप अगर उसकी हमको बतलाओगे नहीं तो हमको पता क्या चलेगा। रह गया पानी का मसला, मैंने फिर वही बात आपसे दोहरा रहा हूँ कि अंदर हमने भी नल लगवाया था, वारिस पठान के फंड से नल लगी थी, लेकिन जो हमारे लोग कब्रिस्तान में आने वाले ज़ायरीन जो हैं, वो लड़कों को, बच्चों को दस रुपया बीस रुपया दे दे के डब्बा पानी डलवाते हैं। तो ऐसी हालत के अंदर कोई ना कोई अंदर जाता। अब इतना तो हम लोग चौबीस घंटा तो हर गली हर चीज़ के ऊपर नज़र नहीं रखे हैं कि वो तोड़ देते थे, क्योंकि उनकी रोज़ी रोटी का इनकम जरिया बंद हो गया था। ये उसकी वजह थी। पानी का पाइप अल्लाह के फजल करम से हमने भी लगाया था, वारिस पठान साहब ने जो है अपना फंड दिया था उसके अंदर।
नो डाउट लेकिन यहाँ जो है, मसला वही है कि पब्लिक जो है, वो उनको हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार रुपया दे देगी, हमारी कब्र थोड़ा ऐसी बना दो, वैसी बना दो। एक एक किलो, दो दो किलो सीमेंट छुपा छुपा के ले जाते हैं, अंदर बना देते हैं।
जब आपने जो बात बताई है कि पाइप को तोड़ा जाता है यहाँ पर तो बड़ा सोनापुर में पाइप क्यों नहीं तोड़ा जाता है?
बड़ा सोनापुर जो है, वो एक तो पहली बात तो है कि तुम देखोगे तो वो हमारे एरिए के बरक्स अलग है। वहाँ पब्लिक की आमदोरफ्त कम है। दो से चार मैयत का एवरेज है। यहाँ आठ से दस मैयत का एवरेज है। बहुत फ़र्क है। यहाँ दिन भर के अंदर जो है दो चार हज़ार आदमी जो है अप डाउन होता है। आप हमारे पानी का रिक्वायरमेंट देखेंगे तो रोज़ाना लाख लीटर के ऊपर हमारा पानी जाता है। तो फ़र्क है ना, यहाँ चारों तरफ़ मुस्लिम आबादी है, चारों तरफ़ सिवड़ी है, जिक्रिया बंदर है, दाना बंदर है, वाड़ी बंदर है, तुम्हारा जेज हॉस्पिटल है, मदनपुरा है, काला पानी है, मोमिनपुरा है, बम्बई सेंटर है, ताड़देव है, ये सब जगह की मैयत यहाँ आती जबकि आजू बाजू में बहुत सारे कब्रिस्तान हैं, लोगों को वहाँ जाना चाहिए। फिर बाहर से लोग जो इलाज के लिए आते हैं, जे जे है, नायर है, काफ़ी अस्पतालों के अंदर, वहाँ कोई इंतकाल करता है, एंबुलेंस वाले सीधा इधर लाते क्योंकि यहाँ चौबीस घंटा ऑन ड्यूटी है, गुस्ल वाले, कफन वाले, दफन वाले, हर कोई यहाँ हमेशा मौजूद रहता है। अल्लाह की मेहरबानी है ये कि हम ये कर रहे हैं। अगर इसको हम कम करेंगे, बोलेंगे भाई छः घंटे बाद आना, आठ घंटे बाद आना, तो जो एंबुलेंस में अस्पताल वगैरह से जो बॉडी लाते हैं उनका क्या?
अच्छा जैसे कि मैं ये बोलूँगा, आपने जो ये बात बोली, ये बात मुझे काफ़ी अच्छी लगी और ये बात मैं वाकई में ये बात से मैं बिल्कुल सहमत हूँ। जैसे कि नारियल NARIYALWADI जो कब्रिस्तान है, यहाँ पे चारों तरफ मुस्लिम आबादी है और अगर यहाँ NARIYALWADI को और चंदनवाड़ी से कंपेयर करते हैं, छोटा सोनापुर जिसको बोलते हैं या बड़ा सोनापुर, तो वहाँ पे जो है मतलब इतना नहीं, इतने लोग नहीं जाते हैं। यहाँ पे जो मदनपुरा हो गया है, जैसे इन्होंने बताया, तो ये बात ये बात जो है बिल्कुल इन्होंने सही बोला, मतलब काफ़ी बड़ा कब्रिस्तान है तो इतने बड़े एरिया में इतने ज़्यादा पानी का इंतजाम करना मतलब एक आसान काम नहीं है। और एक मेरा एक आखिरी सवाल ये है, देखो भाइयों, आपको आप सभी लोगों को मालूम है, अभी कुछ भी होता है यहाँ पे कब्रिस्तान में तो सब ब्लेम आता है ट्रस्टी के ऊपर। अब एक ट्रस्टी है, ये किस किस को संभालेंगे? पानी का संभालेंगे, कब्र का देखेंगे, मस्जिद का देखेंगे कि ये जो ड्रग एडिक्ट है इनका देखेंगे या ड्रग पेडलर का देखेंगे। हम लोग हमेशा दोषी सिर्फ और सिर्फ इनको देते हैं। वैसे पहले से तो काफ़ी सुधार आया है और इंशाअल्लाह इन्होंने जो बोला है कि अपना शब बारात के बाद में सवाल करना, तो ये भी देखेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि शब बारात में इसके बाद में हंड्रेड परसेंट सुधार आएगा। और एक बात मैं इसमें ये बोलूँगा, जैसे मैंने खुद ने सवाल किया था दो दिन पहले सीसीटीवी के बारे में, तो मैंने गलती से मैं ऊपर आज चले गया फर्स्ट फ्लोर पे, तो बाकायदा मतलब थोड़ी बहुत सीसीटीवी भी यहाँ पे है। और बस इसी के साथ मैं अपना ये न्यूज़ स्टॉप करता हूँ। जय हिंद, जय Maharashtra, the voice of news, Sameer Qureshi, thank you.
Salim भाई, एक लास्ट सवाल है।
अगर बाइकला पुलिस को लेकर आप अगर चले और बाइकला पुलिस से निर्वधन करें, रिक्वेस्ट करें कि यहाँ पर जो है पुलिस और कांस्टेबल जो है यहाँ पर आके राउंड लगाया जाए रोज़ डेली, तो हो सकता है कि काफ़ी सुधार आ सकती है ड्रग एडिक्ट्स के अंदर।
नहीं, इसमें जो है मैं आपसे एक बात कहूँ कि भायखला चौकी के रोज़ाना जब से हमारे Bombay press में आया है, जब से रोज़ाना भायखला चौकी के कभी सिविलियन में कभी यूनिफॉर्म में विजिट करते हैं। नो डाउट विजिट भायखला चौकी की बरोबर हो रही है। और उन्होंने हमसे भी कहा कि कोई ऐसा मसला दरपेश हो तुम नहीं अगर हैंडल कर सकते हो, हमको फ़ोन करो, हमारी पुलिस आएगी, आपको सपोर्ट करेगी, पूरा पूरा कानूनी कार्रवाई करेंगे हम। और ये शब बारात की रात जो है ये अल्लाह के फ़ज़ल करम से ये हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, उसी की बुनियाद पर लोग आते हैं। और इसी रात में इंसान की ज़िंदगी और मौत के फ़ैसले होते हैं। अल्लाह ताला इसी रात को जो है लिख देता है कि आने वाले साल में कितने लोग इस दुनिया से अपना आबो दाना उठा खो देंगे। और मैं एक शेर के साथ में अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। खामोशियों के ज़बां पर थे सैकड़ों किस्से, खामोशियों के ज़बां पर थे सैकड़ों किस्से, हमें तो शहर खामोशा में खामोशी न मिली। मैं आने वाले ज़ायरीन से ये गुजारिश करूँगा कि कब्रिस्तान में आए तो इधर उधर की बात ना करें, बल्कि अल्लाह और उसके रसूल की ऊपर अल्लाह के कलाम को पढ़ें और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद व सलाम पढ़ें कि उनकी भी मग़फ़िरत हो और आपको भी बाइस निजात मिले। यही मेरा आखिरी पैगाम है और मेरा पैगाम मोहब्बत है, जहाँ तक पहुँचे और मेरे को किसी से कोई शिकायत नहीं है। कोई मेरी गलती को बतलाता तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं उसको एक्सेप्ट करूँगा, एक्सेप्ट करूँगा, एक्सेप्ट करूँगा।
सलीम भाई, Bombay press से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे हमारे साथ में NARIYALWADI के ट्रस्टी सलीम भाई, जिनसे हमने रोक टोक सवाल जवाब किया। Bombay press के साथ में अमजद पठान।
Bombay press को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए तेज़ ताज़ा खबरों के लिए।